अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो मेरे पास गाड़ी आई है, ये है टोयोटा कोरोला की 1.6। इसमें दो इशू हैं, एक इसमें क्लच प्लेट का इशू है, दूसरा इसके सस्पेंशन में इशू है। गियर हमने इसका खोलना शुरू कर दिया जी, साथ में हम इसका सस्पेंशन भी खोलेंगे, क्योंकि गाड़ी चलने में एक गाड़ी में पिक नहीं थी, दूसरी गाड़ी लेफ़्ट राइट भी जा रही थी। गाड़ी वाले बहुत दिनों से हमारे से टाइम ले रहे थे, आज भी उन्होंने कॉल की है तो आज हमने उनको बुलाया। अब हम उनकी गाड़ी की फिटिंग खोलनी शुरू कर दी हमने, क्योंकि जब मैंने गाड़ी को ड्राइव किया तो गाड़ी में बिल्कुल जान ही नहीं थी। चेकअप तो हमने कर लिया गाड़ी को, अब हम इसके नीचे पैकिंग लगाएंगे। मैंने इसके दोनों साइड पे पैकिंग लगा ली है क्योंकि सेफ्टी मस्ट है। हमने इसका व्हील खोल लिया, अब इसको उतार लेंगे। ये जी हमने व्हील को उतार लिया, मैं इसको अभी साइड पे रख दूंगा। फिर इसके बाद इसकी बॉल जॉइंट की जो फिटिंग है वो भी खोलूँगा। मैं आपको दिखाऊंगा कि बॉल जॉइंट की जो फिटिंग है, ये तीन बोल्ट्स होते हैं जी सेवनटीन एम एम के। मैंने तो पहले के लूज़ कर लिए थे। इसको खोल के तीन बोल्ट्स को आप हल्का सा प्रेस करेंगे जब जब चिमटे को, तो आपका बॉल जॉइंट जो है वो बाहर आ जाएगा। जैसा कि हमने इसका बॉल जॉइंट डिस्कनेक्ट कर लिया जी, हल्का सा प्रेस करने से इसका बॉल जॉइंट बाहर आ जाता है। बाकी हम दीगर जो इसकी फिटिंग है गियर की, हमने वो भी खोलनी शुरू की हुई है, साथ में इसका सस्पेंशन भी खोल रहे हैं। पानी का पाइप उतार लें क्योंकि ये बिल्कुल गियर के ऊपर से इसकी फिटिंग गुजरती है और वायरिंग की भी। वायरिंग का ख़ास ख्याल रखें क्योंकि इनमें बिल्कुल बारीक वायर्स होती हैं, खींचने से या इसके ऊपर हल्का सा दबाव डालने से ये डैमेज हो, हो जाती हैं, जिसकी वजह से गाड़ी में मसले आ जाते हैं थोड़े बहुत, गाड़ी में मिसिंग आ जाती है, गाड़ी में पिक में भी फ़र्क आ जाता है सिर्फ एक तार के डिस्कनेक्ट होने के साथ।
लिहाजा दीगर जो इसकी फिटिंग है, वो भी आपने एहतियात से खोली, मगर वायरिंग का ख़ास ख्याल रखना है। क्योंकि बिल्कुल गियर के ऊपर से इसकी वायरिंग गुजरी होती है। और अक्सर हमारा हाथ गलती से लग जाने की वजह से भी तारें टूट जाती हैं। मगर अपनी तरफ़ से जो एहतियात आप कर सकते हैं अच्छा तो यही है कि एहतियात से आप काम करें, आपके लिए अच्छा है। ये फोर्टीन एम एम के दो बोल्ट्स होते हैं लीवर्स के। आपने इनको खोल के लीवर्स को भी गियर से डिस्कनेक्ट कर लेना है। इस तरह से बाकी इसकी फिटिंग भी आप खोलते रहें। फाउंडेशंस होते हैं इसमें इसमें इसका क्लच सिलेंडर होता है। बाज़ जगहों पे हाथ आपका बहुत मुश्किल से जाता है तो थोड़ी सी देर तो लग जाती है खोलते हुए। ये जिसका साइड फाउंडेशन गियर का, हमने इसको खोल लिया है, इसको खोल के बाहर निकाल लेंगे। फिर इसके बाद हम इसका रियर फाउंडेशन भी खोलेंगे, ताकि गियर हमारा आज़ाद हो जाए। ये जी होंडा रिबॉन, ये हमारे पास आई है ब्रेक सर्विस के लिए। हमने इसकी फिटिंग भी खोलनी शुरू की हुई है साथ साथ। इसके डिस्क पैड फ्रंट के और इसके बैक के जो ब्रेक शूज़ हैं, वो हम चेंज करेंगे। क्योंकि गाड़ी वाले बहुत लॉन्ग ट्रैवल करके आए हैं और कह रहे हैं जी ब्रेक का इशू है। साथ में हम इसको कंप्लीट करेंगे और दूसरी जो है हमारे पास कोरोला है, इसकी हमने फिटिंग खोलनी शुरू की हुई है। ये जो हमने निकाला है फाउंडेशन का, ये रियर गियर फाउंडेशन होता है। इसमें एक स्टड और तीन बोल्ट्स होते हैं। हमारी होंडा रिबॉन भी कंप्लीट हो चुकी है। जैक से हमने डाउन कर लिया जी गाड़ी को। व्हील्स हमने इसके टाइट भी कर लिए।
गियर की फिटिंग हमने खोल ली है। गियर को अब हम इंजन के साथ से डिस्कनेक्ट करेंगे। इसका जो आप शिफ्टर आपको नज़र आ रहा होगा, आप कोशिश करें को, करें कि इसको ज़ोर ना लगे या आपका गियर के पे ज़ोर से ना लगे, क्योंकि ये लीवर जो है बहुत नाजुक होता है और ये अक्सर टूट जाते हैं। ये जो हमने अपने गियर को डाउन कर लिया है। इसके बाद हम क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट सेट जो है इसको खोलेंगे। खोलने के बाद आपको रिव्यू करवाएंगे कि इसकी क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट में क्या फॉल्ट था जिसकी वजह से गाड़ी पिक नहीं ले रही थी। गियर को हमने कर लिया साइड पे। क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट की फिटिंग हमने खोलनी शुरू कर दी है जी। इसके छः बोल्ट होते हैं बारह एम एम के। आपने इनको लूज़ करना है पहले, फिर इनको खोलना है। ये जी हमने अपनी क्लच प्लेट के तकरीबन तमाम बोल्ट्स को खोल लिया। अभी हम इसको थोड़ी देर में बाहर निकाल लेंगे। ये आ चुकी है जी हमारी क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट का सेट। फ्लाई व्हील भी हम इसका खोलेंगे और स्कैन करवा लेंगे। ये आप देखें इसकी जो क्लच प्लेट इसके अंदर से निकली, दोनों साइडें इसकी तकरीबन ख़त्म हो चुकी हैं। और ये गियर क्लच बैरिंग लाजमी चेक कर लिया करें जब गियर खुलता है किसी गाड़ी का भी, क्योंकि इस छोटे से नुक्स के लिए आपको दोबारा से उतनी फिटिंग खोलनी पड़ती है और आपका टाइम बहुत वेस्ट होता है। ये हमने इसका सस्पेंशन भी मुकम्मल बाहर निकाल लिया है। स्टीयरिंग को आप जब भी आप खोलें इसके सस्पेंशन में, स्टीयरिंग आप लेफ़्ट या राइट किसी साइड पे फुल काट के लॉक कर लिया करें।
ये इसकी हमने नीचे की फिटिंग आप देख सकते हैं, मुकम्मल खोल ली है। ये हमारा सेट भी नया तैयार होके आ चुका है और स्टेयरिंग भी हमारा तैयार होके आ चुका है जी। हम दोनों की भी फिटिंग करेंगे गाड़ी के अंदर। ये हैं जिसके पुराने एंड्स जो कि बिल्कुल लूज़ से, जिसकी वजह से गाड़ी लेफ़्ट राइट जा रही थी। अभी हम गियर की फिटिंग शुरू करेंगे जी। गियर को आपने बहुत एहतियात के साथ फिट करना है। क्लच चिमटे को कोशिश किया करें कि फिटिंग के दौरान हाथ ना लगे। अक्सर हाथ लग जाने की वजह से ये ऊपर से उतर जाता है जी, गियर के अंदर से। जब आप मुकम्मल कर लेते हैं गाड़ी तो गियर लगाते हैं तो क्लच चिमटा जो आपका प्रेस नहीं होता, जिसकी वजह से कोई गियर भी इसका नहीं लगता। गियर को हमने मुकम्मल फिट कर लिया है जी, और इसकी दीगर जितनी फिटिंग रह गई साथ साथ हम इसको भी कंप्लीट करेंगे। इसमें इसके लीवर्स हैं, इसके फाउंडेशन वगैरह भी हम लगा के इसको गाड़ी को मुकम्मल कर लेंगे। साथ में इसका सस्पेंशन भी हम कंप्लीट कर रहे हैं। वगैरह जो आपने फिट करना है, आप अच्छे तरीके से हर चीज़ को पहले बिठाएं, फिर उसके बोल्ट्स लगा कर इसको टाइट करें। कोई चीज़ भी कोशिश किया करें गाड़ी के अंदर लूज़ ना रहे, क्योंकि बाद में ट्रबल ये गाड़ी वालों को भी होगी, आपको भी होगी। इसका बेहतरीन और अच्छा तरीका ये है कि गाड़ी को आप बेहतरीन तवज्जो के साथ फिट करें, गाड़ी को मुकम्मल करें। वायर का मैं आपको बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि इन गाड़ियों में सबसे बारीक काम ही वायरिंग का है, क्योंकि रात के साढ़े बारह बजे खुदा ना अगर आपकी वायर कोई डिस्कनेक्ट हो जाती है तो ये तो आप सोच लें फिर परेशानी आपके लिए ही है और कस्टमर के लिए। लॉक स्पिन लगा के कंप्लीट कर लिया हमने गियर को, और अब हम इसका तकरीबन फाइनल मरहले में पहुंच चुके हैं। एयर फिल्टर वगैरह भी हमने लगा के कंप्लीट कर लिया है। कनिस्टर वाल को अब हम फिट कर रहे हैं इसके, इसकी वायरिंग को, इसके पाइप्स जो हैं।
ज़्यादा हमने गाड़ी का Sespension ही कंप्लीट कर लिया है, इसका गियर भी हमने कंप्लीट कर लिया है। इस दफ़ा माजरत हमने शार्ट सी वीडियो बनाई है, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट आपको वीडियो बना के डिटेल के साथ आपको दिखाएंगे। और आप हमारी वीडियोस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स भी लाजमी करें और अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और हमारी नेक्स्ट वीडियो आने का इंतज़ार भी करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी वीडियो में आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। हमारी वीडियोस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।